नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोग का Study Capital के इस Online Learning Platform पे तो आज हम लोग बात करने जा रहे हैं Business Studies के सिलेबस के लिए CVT 2025 के लिए तो आइए एक बार युद में उतरने से पहले अपने रणभूमी के बारे में जान लेते हैं कि आकीर हमारा जिस युद में हम जा रहे हैं उसके क्या-क्या रास्ते हैं किस रास्ते से हमें जाना है तो आएए डिसकस करते हैं Business Studies के सिलेबस को जो की हमारा CVT 2025 के लिए है तो सबसे पहले अगर बात करें पैटन की तो पैटन सबको पता है कि यहां पे 50 कोस्चन आने हैं और करने होते हैं 40 अटेम्ट करने होते हैं और अगर आपने सही किया तो आपको प्लस 5 मिलता है और अगर गलत किये तो आपका माइनस 1 होता है ये तो रही बात pattern की अब वहीं अगर बात करें syllabus की तो syllabus क्या है तो आपका syllabus दो भागों में बटा है part A, part B ठीक तो part A जो है वो management के बारे में है और part B में कुछ अलग चीज़े हैं जैसे financial market वगएरा फिर उसके बाद अगर syllabus ध्यान से देखें तो सबसे पहला जो हमारा chapter होता ह है वो है nature and significance of management ठीक है यहां पर हमें management के बारे में जानने को मिलेगा पहले चप्टर में जिसके अंदर हमें क्या क्या कवर करना होगा कि management का concept क्या है objective क्या है importance क्या है ठीक है उसके बाद nature उसका उसके बाद management को as a science as a profession हम compare करेंगे और उसके बाद level of management की बात करेंगे जिसमे top level, middle level, supervisory या first level के बारे में बात करते हैं फिर management के function की बात करेंगे फिर planning, organizing, staffing, directing, controlling यह अपने आप में chapter है जिसे हम आगे देखेंगे बाकी इस chapter में भी इसका थोड़ा सा थोड़ा मोड़ा पढ़ना है बाकी तो chapter में detail जानेंगे ही जानेंगे उसके बाद coordination जो सबसे important topic है इस chapter का जिससे maximum इस बार के जो जो पेपर हुआ था स्यूटी का उसमें इस chapter से total 4 से 5 question आए हुए थे जिसमें coordination के आपके 3 question थे coordination से ही 3 question थे paper analysis में फिर आगे अगर देखा जाए आगे अगर देखा जाए हम लोग तो second जो हमारा second जो chapter है वो है principle of management principle of management देखिए माक्स के बिहाब पे काफी important chapter है वो important इसलिए क्योंकि इस थोड़ा थोड़ा सा बड़ा chapter है और इस chapter में ज्यादातर question जो हैंडी फ्योल और FW Taylor के principle से आता है तो यहां पर आप देख भी सकते हैं कि principle of management में हमको पहले तो मीनिंग पढ़ना है क्या कि principle of management होता क्या है significance का मतलब उसका important महत्पूंता पढ़ना है ठीक है यानि अगर मैं हिंदी वालों के लिए बता दूं तो principle of management का मतलब होता है प्रबंद के सिद्धांत ठीक उसके बाद बात करेंगे फ्योल सर के principle के फिर टेलर के साइंटिफिक मेनेजमेंट प्रिंसिपल के इस चेप्टर में केवल इतना ही जानना ज्यादा तर इंपोर्टेंट जो है आपका फ्योल और क्या कहते हैं टेलर के प्रिंसिपल उसके बाद थर्ड है वेवसाइक बातावरण यानि कि बिजनस इंवर्मेंट यह हमारा तीसरा चेप्टर होगा उसमें जिसमें बिजनस इंवर्मेंट का मीनिंग और उसके महत्त्यों के बारे में जानेंगे फिर उसके बाद है डाइमेंशन और बिजनस इंवर्मेंट जिसमें एकनॉमिक, सोश आपका management की फर्स्ट जो प्रायमरी फंक्शन कहा जाता है यहां से इंपोर्टेंट कोश्चन बनने स्टार्ट हो जाते हैं बीस्टी के लिए तो यह कह है जो अपने महत्पूर्ण चेप्टर है छोटा है लेकिन कोश्चन बहुत ज्यादा इस से आता है तो मेनिंग फीचर इंपॉर्टेंस लिमिटेशन ठीक है यानि कि प्लानिंग का अर्थ उसके फीचर उसकी महत्पूर्ण ता और उसकी कुछ रुकाउट लिमिटेशन ठीक है यह सब पढ़ना है फिर उसके बाद प्लानिंग प्रोसेस पढ़ेंगे हम लोग फिर टाइप ऑफ प्लान जो कि आप अप अब्जेक्टिस चैटरी पॉलेसी प्रोसेजर मेथर रूल बजट और प्रोग्राम इसको थोड़ा डीटेल में कवर करेंगे क्योंकि इस चेप्ट प्लानिंग के बाद से प्लानिंग में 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 प्लानि और प्रोसेस अगर कबर हो गया तो समझ जाए कि उस चेप्टर का लगभर 30 से 40 परसेंट एरिया कबर हो जाता था क्योंकि डारेक्ट डारेक्ट कुश्चन वहां से देखने को मिलते थे उसके बाद बात करेंगे हम लोग और इंपोर्टेंस के बारे में इस चेप्टर के बार के बारे में हम लोग इस चेप्टर में डिसकेस करेंगे उसके बाद आपका छठवा है स्टाफिंग जो की अपने आपने बहुत इंपॉर्टेंट चेप्टर है यह इछ एप्टर में थोड़ा इंपॉर्टेंट लेता हूं क्योंकि इस से कोंशन ज्यादा आते हैं मीनिंग नीड इंपोर्टेंस ऑफ स्टाफिंग सेम पहले शेप्टर की तरह फिर उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पर HRM यानि Human Resource Management के बारे में डीटेल में देखेंगे फिर स्टाफिंग का प्रोसेस मैंने पहले ही कहा था कि सी परोसेस पर सब स्टीडेल Tennant क्या होता है उसका मीनिंग क्या होता है थि सोरसेस क्या होता है रिक्यूट्मेंट के जिसमें हम दारेक्टिंट ६ पढ़ेंगे ठीक है, external, internal पढ़ेंगे, फिर selection आता है, फिर selection क्या होता है, उसका meaning क्या है, उसका process क्या है, फिर training and development जिसमें on the job, off the job training के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, आफ्टर देट यह हमारा आता है सात्मा चेप्टर डारेक्टिंग जिसमें आपको हमको मीनिंग इंपोर्टेंस प्रिंसिपल एलिमेंट डारेक्शन और सुपर विजन मोटिवेशन अप देखिए डारेक्टिंग अपने आप में कहा जाए तो फर्स्ट बुक का सबसे बड़ चेप्टर है यानि कोश्चन भी जादा इससे आएंगे ठीक है सबसे बड़ा चेप्टर है यानि कोश्चन भी इससे जादा आएंगे तो इसका मतलब है कि हमको इसे पूरी तरीके से डीटेल में देखना हुआ क्योंकि इसके अंदर कॉम्णिकेशन अपने आप में एक पर विजन यह सब कुछ हम लोगों को इस चेप्टर के अंतरगत देखना है फिर आता है आपका फर्स्ट पार्ट ए का पहला और पार्ट ए जो पहली किताब है उसका लास्ट चेप्टर ठीक है उसका लास्ट चेप्टर उसके बाद मीनिंग एंड इंपोर्टेंस क्या होता है फिर उसके बाद जो है हम लोग का सेकेंड किताब जो सेकेंड किताब है और जो महत्पूर्ण किताब है यानि कि आपका मैं मान लेता हूं कि 60% जो है आपका पार्ट ए है तो 40% आपका पार्ट बी होता है तो पार्ट बी को भी तो ऐसा तो नहीं है कि छोड़ देंगे इ उसके बाद आपका business finance ठीक है यह आपका जो है पहला chapter है जिसमें business finance क्या होता है उसका business में role क्या होता है उसकी meaning क्या है उसके बाद financial management क्या है financial planning क्या है उसका importance क्या है उसकी meaning क्या है capital structure क्या होता है fixed and working capital क्या होता है concept factor उसको effect करते हैं, यह सारी चीजें जिससे direct question आना है, पढ़ना के बल उतना ही है जिससे question आना है, ऊलव की चीजें हमें बिल्कुल भी नहीं पढ़नी है, हमको separate करके वहीं चीजे पढ़नी है जिससे direct question आपका question आएगा, उसके बाद financial market बहुत हींट्रेस्टिंग है, मुझे के वी पढ़ाने में मझा अगा और आपको भी पढ़ने में बहुत मझाएगा क्योंकि यह चेप्टर बहुत ही मज़दार चेप्टर मुझे लगता है जिसमें हम लोग कौनसे फाइन सियल मार्केट मनी मार्केट कैपिटल मार्केट यह सब सब कुछ हम लोग इसके अंदर देखेंगे फिर उसका nature क्या है primary market क्या हैं secondary market क्या है फिर उसके बाद capital market और money market के बीच के इपने classes में देखेंगे बाकी इस इले बस है आपका बाकि आपका marketing है यह आपके part B का सबसे बड़ा chapter है question भी इससे बहुत अच्छे आते हैं और chapter भी बहुत ही ज़्यादा प्यारा है जिसमें marketing क्या होता है marketing mix क्या है marketing टूल क्या है product क्या है ठेक है promotion क्या है यह सब कुछ हम लोगों को इस chapter के अंतरगत देखना है सिने बस आपके पीछे हैं उसके बाद है कि हमारा consumer protection इससे तो बहुत ही question आते हैं यह क्या हो रहाँ कि consumer protection एक चेप्टर awareness टाइप का chapter है और यह awareness फैलाता है लोगों के बारे में मतलब कंज्यूमर के बारे में तो इसके question जान बूच के ज्यादा दिया जाता है कि बच्चे ने उसे तयार किया है कि नहीं वह aware हुआ है या नहीं तो इसको थोड़ा हम लोग important लेके चलेंगे इसको पढ़ना ही पढ़ना है क्योंकि maximum question तयार ह हो पाएं जिसमें आप फिर वही बात करेंगे कि consumer protection का importance consumer right consumer responsibilities और consumer protection के बारे में एक्ट कितने हैं NGO का क्या रोल है यह सब लोग देखेंगे ठीक और अंतीम चैप्टर हमारे सिलेबस का है वो है entrepreneurship development यह जो है आपका क्या कहते हैं पहले देखा जाए तो नहीं हुआ करता था लेकिन अब से जब से entrepreneurship की entrepreneurship का characteristic क्या है competence क्या है process of entrepreneur development देखेंगे entrepreneurial value देखेंगे attitude देखेंगे motivation देखेंगे meaning और concept देखेंगे तो यह तो रहा हमारा एक overall syllabus तो syllabus को तो हमने देखिए discuss कर लिया लेकिन इन syllabus को पूरे तरीके से detail में हम लोग अपने classes में cover करेंगे ठीक जिसमें मैं आपके साथ YouTube पे और जो बच्चे हमारे यहां paid course join करेंगे उनको और detail में जो है जानने का मौका मिलेगा तो आपको पूरी तरीके से detail में जानने के लिए पूरा syllabus एकदम deep में cover करने के लिए हमारे paid batch के साथ जरूर जुड़ें और YouTube पे तो जुड़े ही जुड़ें बहुत बहुत धन्य टुड़ें